नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे सरकार के एक ऐसे नियम के बारे में जिससे आपको गाड़ियों के री-रजिस्ट्रेशन में आपको बहुत सहूलियत होगी। केंद्रीय परिवहन मंत्रालय गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन को लेकर एक नया कानून ला रहा है। इस कानून के तहत सरकारी कर्मचारियों, रक्षा क्षेत्र में जुड़े कर्मचारियों के साथ ही कई राज्यों में बिखरे ब्रांच वाली प्राइवेट कंपनियों के कर्मचारियों को सबसे ज़्यादा राहत मिलने वाली है। इस नए कानून के आ जाने के बाद से एक राज्य से दूसरे राज्य में गाड़ी लाने और ले जाने में अब कोई परेशानी नहीं होगी। आपको बता दें कि री-रजिस्ट्रेशन के नियम को नरम और आसान बनाने की कोशिश लगी हुई है। आपको बता दें कि री-रजिस्ट्रेशन के नियम को नरम और आसान बनाने की कोशिश की जा रही है। आइए सबसे पहले जान लेते हैं गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के मौजूदा नियम कौन-कौन से हैं। गाड़ियों के गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन का मौजूदा नियम यह है कि अगर किसी गाड़ी को एक राज्य से दूसरे राज्य में शिफ्ट करना होता है तो उसका उस राज्य में फिर से रजिस्ट्रेशन कराना होता है। गाड़ियों के पेपर समेत अन्य कागजातों का भी ट्रांसफ़र होता है। कुल मिलाकर गाड़ियों को एक राज्य से दूसरे राज्य में लाने के लिए एक जटिल प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। इसमें काफ़ी समय लग जाता है, लेकिन अब नए नियम में यह सब कुछ आसान हो गया है। आइए अब जान लेते हैं गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के नए नियम के बारे में। गाड़ियों के एक राज्य से दूसरे राज्य में लाने ले जाने के लिए सरकार अब आसान नियम बना रही है। परिवहन मंत्रालय के मुताबिक किसी एक राज्य की गाड़ी को जब दूसरे राज्य में ले जाया जाए तो उस गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन In series में किया जाएगा। इस रजिस्ट्रेशन से गाड़ियों को एक राज्य से दूसरे राज्य में जाना आसान हो जाएगा। साथ ही रजिस्ट्रेशन का कोई खास झंझट भी नहीं होगा और लोग बिना किसी झंझट के आसानी से एक राज्य से दूसरे राज्यों में अपने वाहनों को चला सकेंगे। मंत्रालय की ओर से जारी मसौदा अधिसूचना की माने तो ऐसे वाहनों के लिए In series का प्रावधान किया गया है। हालांकि इस व्यवस्था का फिलहाल पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर प्रयोग किया जाएगा। इसके तहत एक राज्य से दूसरे राज्यों में ट्रांसफर होने वाले कर्मचारियों के वाहनों के रजिस्ट्रेशन में In series के इस्तेमाल का प्रस्ताव किया गया है। ऐसे वाहनों के मोटर व्हीकल एक्ट दो साल के लिए या दो साल के मल्टीप्लिकेशन में किया जाएगा। इस व्यवस्था के लागू होने पर लोग बिना किसी झंझट के आसानी से एक राज्य से दूसरे राज्य में अपने वाहनों को चला सकेंगे। ड्राफ्ट नोटिफिकेशन को लेकर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के टिप्पणी लेने के लिए अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर डाला गया है। इस वेबसाइट पर सभी लोगों को 30 दिन में टिप्पणी देने की बात कही गई है। बता दें कि हर साल बड़ी संख्या में सरकारी और निजी कर्मचारियों का तबादला होने से गाड़ियों का री-रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। फिलहाल मोटर व्हीकल अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी की धारा सैंतालीस के तहत दूसरे राज्यों में वाहनों के इस्तेमाल पर रजिस्ट्रेशन को ट्रांसफर करना पड़ता है। इसके लिए लोगों को 12 महीने का वक्त दिया जाता है। ऐसे लोगों को सबसे पहले वहां गाड़ी पंजीकृत वहां के अनापत्ति प्रमाण पत्र लेना पड़ता है। इसके बाद नए राज्य में रोड टैक्स का भुगतान करना पड़ता है। फिर वहां गाड़ी सबसे पहले रजिस्टर्ड होती है, वहां रोड टैक्स रिफंड के लिए आवेदन देना पड़ता है। मौजूदा समय में अगर किसी एक राज्य से दूसरे राज्य में ट्रांसफ़र होता है तो गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के लिए एक साल का समय दिया जाता है। इस एक साल में एक लंबी चौड़ी प्रक्रिया के तहत गाड़ियों का री-रजिस्ट्रेशन कराना होता है और यह समस्या हमेशा बनी रहती है, लेकिन नए नियम से इन सब झंझटों से आराम मिल जाएगा। तो ये थी गाड़ियों के री-रजिस्ट्रेशन को लेकर जानकारी, जिसमें कि ये बताया जा रहा है और केंद्र सरकार लगातार ये सहूलियत मुहैया करा रही है कि जिससे कि जो भी कर्मचारी एक राज्य से दूसरे राज्य में अगर उनके जॉब को लेकर ट्रांसफर हो रहा है तो ऐसे में जो है उन्हें वहाँ पे जाने के बाद गाड़ियों का री-रजिस्ट्रेशन न कराना पड़े। तो ये थी री-रजिस्ट्रेशन को लेकर खास जानकारी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।